आहें मर्चना क्लासियो केजी सब्जेक्ट हिंदी चैप्टर एग बच्चों कल ऐसा कि तुम लोग को मैं क्या बताई थी छोटी वो की मांत्रा वाले शब्द तो कल तुम नोगों ने यह सब पढ़ा छोटी की गपरू की मांत्रा लगाओगे तो यह पर क्या हो जाएगा यह पर आगी मांत्रा तो तीनों मिलाकर क्या हो जाएगा बच्चों गुजिया तो यह कल तो तुम लोग को हम रिडिंग लगा दिये थे सारे लोग रिडिंग लगाए कौपी में लिखें अब आज हम लोग की मांत्रा शे वर्ड सब्द पढ़ेंगे और सब्द में यह वह शुबह कपरा की मंत्रा का समय थपरविया की मंत्रा था तो सुबह का शमय था कपरू की मंत्रा कू कुशल जाग उठा वह दपरू की मंत्रा क्या है दू वह लपरा की मंत्रा क्या हो जाएगा ला तो यह तिनों मिलाकर क्या हो है दूबला वह दूबला पतला लड़का गपरू की मंत्रा कुशल कुशल श गपरू की मंत्रा गुन शगुन कपरा की मंत्रा का भपरा की मंत्रा भाई थपरा की मंत्रा था कुशल शगुन का भाई था, उनकी माता का नाम मधु था, कुशल गरम गरम गुलाब जामुन खाता वो खुशी खुशी गाना गाता, मधु का बटुवा लाल था, बटुवा बहुत बड़ा था ठीके, बच्चों तुमनों को समझ में आ रहा है न, कैसे रिडिंग लगाना है, कोई भी प्राब्लम हो तुमनों पूछना, फिर मैं तुमनों को बता देती हूँ सुबह का समय था, कुशल जाग उठा, वह दुबला पतला लड़का था, कुशल सगुन का भाई था, उनकी माता का नाम मधु था, कुशल गरम गरम गुलाव जामुन खाता, वह खुशी खुशी गाना गाता, मधु का बतुवा लाल था, बतुवा क्या होता है बच्चो, पर्स, बतुवा किसको बोलते है पर्स, देखो यह मधु बैटी है न, देखो यह रेड कलर का पर्स ली हुई है न, इसको बोलते है बटूआ, मधू का बटूआ लाल था बटूआ बहुत बड़ा था, ओके अब तुम लोगो तो शमझ में आ गया होगा ना, कैसे रिडिंग लगाना इसको रिडिंग लगा और अपनी कॉपी में भी कॉपी में लिखे तुम लोगों को शेयन करते हैं कैसे कॉपी में लिखना है ओके थेंक यू